Hello students, BSc second year chemistry second में आज का हमारा टॉपिक है nomenclature of monohydric alcohols. Alcohols जैसे कि मुख्य क्रियात्मक समूह OH, तो जनरल फार्मूला मोनोहाइड्रिक Alcohols का लिखा जाएगा C N H two N plus two O, या अगर ओ एच उसमें दर्शाएँ तो लिखा जाएगा C N H two N plus one O H. तो नामकरण की तीन इसकी मुख्य पद्धतियाँ हैं। पहली रूड पद्धति, ट्राइबल सिस्टम, दूसरी है कार्बिनॉल पद्धति और तीसरी है आई यू पी ए सी पद्धति। तो सबसे पहले रूड पद्धति। तो इस पद्धति में एल्काइल मूलक के आगे अल्कोहल जोड़ दिया जाता है, जैसे कि मिथाइल अल्कोहल, इथाइल अल्कोहल, इस प्रकार से। और जिस कार्बन परमाणु पर OH समूह संलग्न होता है उसकी प्रकृति को भी दर्शाया जाता है अलग प्रकार से। तो उसे दर्शाने के लिए अगर नॉर्मल है, जो प्राथमिक समूह है, तो उसके आगे N जोड़ दिया जाता है। जैसे एक एग्जांपल आप देख रहे हैं, एन प्रोपाइल अल्कोहल। और अगर द्वितीयक कार्बन पे जुड़ा है OH समूह तो उसके आगे आइसो सम, आइसो जोड़ दिया जाता है, जैसे कि एक एग्जांपल है आइसोप्रोपाइल अल्कोहल। और जब किसी श्रृंखला के एक छोर पर टर्शरी कार्बन उपस्थित होता है और टर्शरी कार्बन के साथ जब OH समूह जुड़ा होता है तो उसके आगे टर्शरी या तृतीयक प्रीफिक्स या पूर्व लगन लगा दिया जाता है। जैसे आप एग्जाम्पल देख रहे हैं यहाँ पे एन ब्यूटाइल अल्कोहल, अगर चार कार्बन परमाणु का मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है C four H nine O H, तो उसके चार प्रकार से उसके समावयव और संरचना अगर बने तो butyl alcohol, secondary butyl alcohol, isobutyl alcohol and tertiary butyl alcohol, चार प्रकार के अलग-अलग संरचना उसमें लिखी जा सकती है और उनका नामकरण। आप इसकी प्रैक्टिस अवश्य करें। जब भी आप पढ़ रहे हैं तब आप इनके लिखने की प्रैक्टिस अवश्य करें। सेकंड पद्धति है कार्बिनॉल और डिराइव्ड सिस्टम भी कहा जाता है।
तो इस पद्धति के अनुसार very first member of monohydric alcohol यानी मेथिल अल्कोहल, जिसको कि कार्बिनॉल कहा जाता है, अन्य अल्कोहलों को इस कार्बिनॉल का व्युत्पन्न माना जाता है। तो C H three O H carbinol और इस सी एच थ्री ग्रुप के प्रत्येक हाइड्रोजन परमाणु की जगह अन्य एल्काइल ग्रुप जब जुड़ जाता है तो जो पूरा मोनोहाइड्रिक अल्कोहल है वो इस कार्बिनॉल का व्युत्पन्न ही कहा जाता है। इसीलिए इसको नाम दिया गया है कार्बिनॉल सिस्टम। जैसे इन तीनों सी एच थ्री समूह के तीनों हाइड्रोजन की जगह एक हाइड्रोजन एक हाइड्रोजन की जगह सी एच थ्री समूह अगर जोड़ दें तो वो मिथाइल कार्बन कार्बिनॉल, दो सी एच थ्री समूह हैं तो डाई मिथाइल कार्बिनॉल, इसी प्रकार से di methyl carbinol, ethyl methyl carbinol, isopropyl group जुड़ा है तो आइसोप्रोपाइल कार्बिनॉल, आइसोब्यूटाइल ग्रुप जुड़ा है तो आइसोब्यूटाइल कार्बिनॉल एटसेट्रा। तो ये पद्धति है कार्बिनॉल सिस्टम। और थर्ड एंड जिसे स्वीकार किया गया है I U P A C system, जो कि पूरी केमिस्ट्री में जितने भी कंपाउंड्स हैं I U P A C system के द्वारा उनका नामकरण किया जाता है। तो Alcohols के नामकरण में एल्केन के, जो इंग्लिश में एल्केन लिखा जाता है A L K A N E, E के स्थान पर ओ एल जोड़ दिया जाता है। तो एल्केन के ई के स्थान पर ओ एल जोड़ देने से ये बन जाता है एल्केनॉल। तो अब जैसे कि I U P S C system ने अपने कुछ नियम दिए हैं किसी भी कंपाउंड को नामकरण करने से पहले, तो सबसे पहला इसका नियम होता है कि कार्बन परमाणु की सबसे लंबी श्रृंखला का चयन करना। सेकंड आ जाता है ओ एस समूह के निकटतम सिरे वाले कार्बन परमाणु से श्रृंखला का अंकन करना।
फिर नाम के प्रारंभ में श्रृंखला पर जुड़े हुए एल्काइल सब्स्टिट्यूट्स को नंबर देना और उसका नाम लिखना। फिर आ जाता है नेक्स्ट कि जो मुख्य कार्बन चेन है उसमें जितने कार्बन परमाणुओं की संख्या उपस्थित है उसके अनुरूप एल्केन का नाम लिखा जाना और एल्केन का नाम के सिरे पर जो ई उपस्थित है उसके स्थान पर ओल लिख दिया जाना, ओ एल लिख दिया जाना। तो इस प्रकार से आईयूपीएसी सिस्टम के नियम के आधार पर Alcohols का नामकरण किया जाता है। जैसे C H three O H, C H three एक कार्बन परमाणु का पेरेंट एल्केन है मैथेन, तो मैथेन के ई के स्थान पर ओ एल जोड़ दें तो ये बन जाएगा मैथेनॉल। इसी प्रकार से एथेन, एथेन के ई की जगह ओ एल लिखा जाए, ओ एस समूह इसमें उपस्थित हो तो ये हो जाता है एथेनॉल। अब जब शाखित Alcohols की बात कर रहे होते हैं आईयूपीएसी सिस्टम में, तो इन नियमों के आधार पर उनका नामकरण किया जाता है। जैसे रूढ़ पद्धति में प्रोपेनॉल अगर सेकंड कार्बन परमाणु से जुड़ा होता है तो इसको हम लिखते हैं, जैसे कि आपने देखा था कि आइसो प्रोपाइल अल्कोहल। लेकिन आईयूपीएसी सिस्टम में ओएच समूह को अंकीकरण भी देना होता है, इसलिए आईयूपीएसी सिस्टम से इसका नाम हो जाएगा। मुख्य कार्बन श्रृंखला तीन कार्बन परमाणुओं की है, OH सेकंड कार्बन परमाणु पर उपस्थित है, अतः ये होगा टू प्रोपेनॉल। इसी प्रकार से टर्शरी ब्यूटाइल अल्कोहल को अगर हम देखें तो मुख्य कार्बन श्रृंखला में तीन कार्बन परमाणु उपस्थित है और कार्बन दो पर ही ओ एच समूह जुड़ा है, एक सी एच थ्री समूह जुड़ा है, तो इसका नाम हो जाएगा टू मिथाइल टू प्रोपेनॉल। तो इस प्रकार से इन नियमों के आधार पर सभी प्रकार के ब्रांच्ड एंड अनब्रांच्ड यानी शाखित और अशाखित सभी प्रकार के Alcohols का नामकरण किया जाता है। तो ये था अल्कोहल का नॉमेनक्लेचर यानी उनका नामकरण। अब आइसोमेरिज्म इन Alcohols या एल्केनॉल्स, तो इनमें मुख्यतः चार प्रकार के आइसोमेरिज्म पाई जाती है, यानी चार प्रकार की समावयवता का प्रदर्शन करते हैं एल्केनॉल्स। सबसे पहले है श्रृंखला समावयवता। श्रृंखला समावयवता यानी जब कार्बन परमाणुओं की श्रृंखला में भिन्नता हो। जैसे आप एग्जाम्पल देख रहे हैं C four H nine O H में एक ब्रांच्ड और एक अनब्रांच्ड, ये दो समावयव बनते हैं, शाखित और अशाखित। वन ब्यूटेनॉल एंड दूसरा है इसका टू मिथाइल वन प्रोपेनॉल। तो इस प्रकार से ये एक दूसरे के श्रृंखला समावयवी हैं। सेकंड है स्थिति समावयवता, पोजीशन आइसोमेरिज्म। तो जो एल्केन श्रृंखला है उस पर OH ग्रुप की स्थिति में भिन्नता, जैसे one propanol and two propanol, ये एक दूसरे के स्थिति समावयवी हैं। तीसरी है क्रियात्मक समूह समावयवता। जो एल एल्केनॉल्स हैं ये ईथर के साथ क्रियात्मक समूह समावयवता का प्रदर्शन करते हैं। जैसे आप एग्जाम्पल देख रहे हैं C two H six O general formula में, इसमें एथेनॉल और मिथॉक्सीमेथेन ये एक दूसरे के क्रियात्मक समूह समावयवी हैं। और चौथा है प्रकाशिक समावयवता, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो जिन एल्केनॉल्स में असममित कार्बन परमाणु उपस्थित है, एसिमेट्रिक कार्बन एटम, वे ध्रुवण घूर्णक होते हैं तथा दो प्रकार के दर्पण प्रतिबिंब के रूपों में रहते हैं। जैसे एग्जाम्पल आप देख रहे हैं टू ब्यूटेनॉल्स, जिसमें ये एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब है, non super imposable mirror image बनाते हैं। एक जो डी होता है और एक होता है एल। तो इस प्रकार से ये दोनों एक दूसरे के प्रकाशिक समावयवी हैं। तो इस प्रकार से आज हमने पढ़ा एल्के मोनोहाइड्रिक Alcohols का नामकरण तथा Alcohols में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की समावयवता। Thank you.